नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, आज के व्याख्यान में हम आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतकों में अपनी खास जगह बनाने वाले समन्वयवादी विचारक महात्मा गांधी के जीवन के विषय में जानने का प्रयास करेंगे। गोल फ्रेम का चश्मा लगाए, लाठी थामे, मामूली सूती धोती में लिपटी एक दुबली देह कैसे 19वीं सदी के समूचे इतिहास में छा गई, इसकी पड़ताल करते हुए अभी तक बहुत कुछ लिखा जा चुका है, कहा जा चुका है। यहाँ भी हम जब महात्मा गांधी पर बात करेंगे तो वह उनके जीवन प्रसंगों का एक तरीके से रिविजिट करना होगा, क्योंकि लगभग सभी लोगों ने इससे पहले महात्मा गांधी के बारे में बचपन में पढ़ा और लिखा है। लेकिन इतिहास के एक करिश्माई व्यक्तित्व का यह रिवीजन इस दौर में बेहद महत्वपूर्ण है। नामी बैरिस्टर बनने की महत्वाकांक्षा वाले मोहनदास महात्मा गांधी कैसे बने, किन चीज़ों ने उन्हें इस तरह शेप किया, इस प्रश्न की बारीकी पड़ताल तो काफ़ी लंबा समय लेगी, लेकिन अगर इसे हम संक्षिप्त करते हुए और सरल करते हुए देखें तो हमें दो चीज़ें दिखाई देती हैं। गांधी के महात्मा बन जाने के की जो पहली वजह है वह है गांधी का आध्यात्म, और दूसरी कि गांधी का वो दौर और परिस्थितियाँ जिससे जूझते हुए वे महात्मा गांधी बने। मोहनदास करमचंद गांधी, जिन्हें हम महात्मा गांधी के नाम से भी जानते हैं, आधुनिक भारत के महान जननायक, समाज सुधारक और दार्शनिक थे। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर को गुजरात प्रांत के पोरबंदर में हुआ था। इनके पिता करमचंद्र गांधी पहले पोरबंदर में दीवान रहे और उसके बाद राजकोट के दीवान रहे। इनकी माता पुतलीबाई एक धार्मिक महिला थी, जिनका प्रभाव गांधी जी पर स्पष्ट दिखाई देता है। बारह वर्ष की आयु में इनका विवाह कस्तूरबा गांधी से हो गया था। इन्होंने इंग्लैंड से वकालत की पढ़ाई की और अठारह सौ इक्यानबे से बैरिस्टर के रूप में अपना व्यावसायिक जीवन प्रारंभ किया। वकालत शुरू की ही थी कि अठारह सौ वकालत शुरू की ही थी कि अठारह सौ तिरानबे में एक मुकदमे की पैरवी के सिलसिले में वे दक्षिण अफ्रीका गए, जहां लगभग 20 साल वो वहां रहे और उन्होंने देखा कि वहां भारतीयों को उपनिवेशिक शासन में बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और अपमान भरा जीवन बिताना पड़ रहा है। गांधी जी ने वहीं सत्याग्रह शुरू किया और दक्षिण अफ्रीका की सरकार को झुकना पड़ा। यही वह समय है जहाँ पर गांधी ने सबसे पहले सत्याग्रह का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। वह लंबे समय तक दक्षिण अफ्रीका में रहे और बीच-बीच में भारत आते जाते रहे। भारत में लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले जैसे नेताओं से उनका परिचय हुआ। जब वह भारत लौटे तो उनकी प्रसिद्धि यहाँ पहले ही पहुँच चुकी थी। भारत लौटने के बाद गांधी जी ने भारत भ्रमण किया और भारत को बेहतर समझने का प्रयास किया। 1919 का रोलेट एक्ट, जो तत्कालीन ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में उभर रहे राष्ट्रीय आंदोलन को कुचलने के लिए बनाया गया था, इस कानून के तहत ब्रिटिश सरकार को यह अधिकार प्राप्त हो गया था कि वह किसी भी भारतीय पर अदालत में बिना मुकदमा चलाए उसे जेल में बंद कर सकती थी। गांधी जी ने प्रदर्शनों का नेतृत्व करके इस एक्ट का विरोध किया। उन्होंने कुछ समय के लिए इंडियन नेशनल कांग्रेस का नेतृत्व भी संभाला, जो उन दिनों राष्ट्रीय जागरण की प्रमुख संस्था थी। उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजी सरकार ने जब भारत को युद्ध में धकेल दिया तो इसका भी विरोध गांधी जी ने किया और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चलाया। 15 अगस्त 1947 को भारत को स्वतंत्रता मिली, पर भारत के दो टुकड़े हो गए, जिससे गांधी जी को गहरी चोट पहुँची। उन्होंने फिर भी धार्मिक सहिष्णुता और एकता का प्रचार जारी रखा। 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। गांधी जी ने हमेशा सत्य और अहिंसा के सिद्धांतों के आधार पर मानवता को समाज के निर्माण की नई राह राह दिखाई। वैसे तो गांधी जी शुद्ध राजनीतिक विचारक नहीं थे, वे एक कर्मयोगी थे। उनके ऊँचे चरित्र और धार्मिक रुझान को देखकर रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्हें महात्मा के नाम से संबोधित किया और आज भी वे महात्मा गांधी के नाम से लोकप्रिय है। राजनीति को उन्होंने धार्मिक और नैतिक लक्ष्य के सिद्धि के लिए अपनाया। अपनी आत्मकथा सत्य के प्रयोग के अंतर्गत उन्होंने अपने जीवन के अनुभव को पूरी सच्चाई के साथ पेश किया है। गांधी जी ने अपनी विचारधारा या सिद्धांत को विशेष प्रणाली के रूप में विकसित करने के लिए कोई ग्रंथ नहीं लिखा, बल्कि व्यवहारिक जीवन में जो समस्याएँ समय-समय पर उनके सामने आई, उनका समाधान करते रहे। सत्य और अहिंसा आदर्श उनके जीवन के मूल मंत्र थे, जिसके आधार पर उन्होंने अपनी राजनीतिक कार्रवाई के तरीके विकसित किए।
मार्टिन लूथर किंग ने अपने नागरिक अधिकार आंदोलन के दौरान अपने आप को गांधी का अनुयायी स्वीकार किया। गांधी जी पर रस्किन की अनटू this last, Tolstoy की kingdom of the God with you और गांधी और गीता का बहुत प्रभाव पड़ा। गोपाल कृष्ण गोखले से भी वह बहुत प्रभावित थे और उन्हें वह अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। गांधी जी ने कुछ पुस्तकें लिखी हैं जिसमें my experiment with truth, Satyagraha in South Africa, ethical religion, Hind Swaraj ये प्रमुख किताबें हैं। और कुछ उन्होंने कुछ पत्रिकाओं के जो एडिशनल कॉलम होते हैं वह भी लिखे, जिसमें Indian opinion, young India, Navjagran, Hind Harijan, इनके वह एडिशनल कॉलम्स लिखा करते थे। गांधी जी ने राजनीति को आध्यात्मिक आधार देकर उसे स्वच्छ रखने का समर्थन दिया। धर्म को उन्होंने कभी संकुचित अर्थ में नहीं देखा और उनके लिए विश्व के सभी धर्मों का सार तत्व एक जैसा था। उन्होंने साम्यवादी सिद्धांत को स्वीकार नहीं किया और भौतिक आवश्यकताओं के स्थान पर आवश्यकताओं को संयत करने पर उन्होंने अधिक बल दिया। उन्होंने हर मनुष्य के लिए शारीरिक श्रम को महत्वपूर्ण बताया और वो शारीरिक श्रम को विशेष महत्व देते थे। गांधी जी के जो राजनीतिक दर्शन है उसका, उसके विषय में हम आगे के व्याख्यानों में जानेंगे। अभी के लिए इतना ही। आशा करते हैं कि ये जानकारी आपके लिए लाभप्रद रहेगी। धन्यवाद।